नमस्कार दोस्तों, brs show में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेके आए cross ventilated three B H K property. Cross ventilated ये शब्द आपने कई बार देखा होगा हमारे थंबनेल्स पे, हमारे टाइटल्स में या किसी और प्रॉपर्टी के थंबनेल या टाइटल में। तो क्रॉस वेंटिलेटेड प्रॉपर्टी की ये विशेषता होती है कि उसमें आगे और पीछे दो जगह पे एग्जिट पॉइंट होते हैं। एयर पीछे से आगे बाहर निकल सकती है, आगे से एंटर होके पीछे से बाहर निकल सकती है। ये प्रॉपर्टीज़ नेचुरली वेंटिलेटेड रहती हैं, नेचुरली ठंडी रहती हैं और इसके अंदर एयर सर्कुलेशन बहुत बढ़िया रहता है। तो this is a cross ventilated property जो आपको मिलती है Dwarka Vihar Location पे, बहुत अच्छे Size के साथ में। इसके अंदर जो लेआउट है उसमें रूम का Size काफ़ी बड़ा मिल जाएगा आपको। अगर आप एक बड़े Size का three B H K plan कर रहे थे, this is a property जो कि बजट के अनुसार बिल्कुल बनी हुई है। इसके अंदर पहुंचने के लिए आपको किस तरह की तकलीफ़ का सामना नहीं करना पड़ेगा। यहाँ से पार्क ओनली तीन से चार मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पे है। वॉकिंग मतलब पैदल आप तीन से चार मिनट में पार्क तक पहुंच सकते हैं। आपके घर में जो भी बच्चे और फैमिली में बड़े लोग हैं वो जाना चाहें तो आराम से पार्क तक जा सकते हैं। आप अपनी प्रॉपर्टी तक बिना ट्रैफिक में फंसे गुड़गांव से, साउथ दिल्ली से, हरियाणा, झज्जर, जहां से भी आप आना चाहते हो, इस Location पे आपको बिना ट्रैफिक में फंसे दिल्ली के किसी भी कोने में जाने का और वहां से यहां तक आने का सही और साफ़ सुथरा रास्ता मिलता है। ये सारी प्रॉपर्टीज़, सारी की सारी फ्लैट्स जो भी हम आपके लेके आते हैं, ट्राइड एंड टेस्टेड चीज़ें लेके आते हैं ताकि आपको लेने के बाद में एक अच्छा लिविंग एक्सपीरियंस, एक अच्छी रेंटल इनकम, एक अच्छा ओवरऑल एक्सपीरियंस मिल पाए प्रॉपर्टीज़ में। इसका कोड यहाँ पे है, नंबर्स यहाँ पे है, जिसके साथ में कॉल करके आप इस स्पेसिफिक फ्लैट के बारे में पूछताछ कर सकते हैं। ये Dwarka Vihar Location है जिसका प्रॉपर्टी हम आज आपको दिखाएंगे। आइए स्टार्ट से लेकर एंड तक कुछ भी मिस मत कीजिएगा, स्किप मत कीजिएगा, ताकि आपको क्लियरली पूरा लेआउट समझ में आ जाए। शुरू करते हैं वीडियो। सो, दोस्तों, आपका कहना होता है कि हमें प्रॉपर्टी के आसपास की क्या सर्विसेज है वो भी दिखाया कीजिए, क्या क्या सुविधाएं मिल रही हैं हमें। तो जैसा मैंने आपको बताया था, पाँच मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पे आपको पार्क मिल जाता है। ये पार्क छोटा मोटा नहीं है, काफ़ी ज़्यादा बड़ा पार्क है और इसके अंदर ग्रीनरी, झूले, वॉक करने के लिए स्पेस, सब कुछ काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। और इस पार्क से आपको हमारी प्रॉपर्टी तक पहुंचने में ओनली ओनली एंड ओनली पैदल पैदल पाँच मिनट का डिस्टेंस लगता है टोटल। अब मैं आपको लेके चलता हूँ बाय रोड हमारी प्रॉपर्टी पे, पार्किंग, then floor plan और उसके बाद फ्लैट का लेआउट, सब कुछ आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। चलिए चलें हमारी प्रॉपर्टी पे।
हर फ्लोर पे पहुंचने के बाद आपको टोटल तीन फ्लैट्स मिलेंगे, एक थ्री बी एच के, एक टू बी एच के और सामने की ओर ये वाला थ्री बी एच के। Lift है, Car Parking है, सारी चीज़ें बिल्कुल सही तरीके से बनी हुई हैं। बाकी एक बार आप इधर आते हैं तो मैं आपको लेआउट बता देता हूँ। इस प्रॉपर्टी का जो लेआउट है वो काफ़ी सही है। ये हमारा लिविंग हॉल है, काफ़ी बड़े साइज़ का दिख रहा होगा आपको। इसके बाद में हमारा गेस्ट वॉशरूम आ जाएगा, फिर उसके बाद में हमारा बेडरूम नंबर टू आ जाएगा, थ्री आ जाएगा और इस तरफ हमारी किचन और बेडरूम नंबर वन आ जाएगा। तो ये इसकी पूरी की पूरी कहानी है। बाकी यहाँ पे आपको जो साइज़ मिलता है, सबसे पहले साइज़ से स्टार्ट करते हैं। ये प्रॉपर्टी का साइज़ एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ सोलह ऐसे मिलेगा आपको, और ऐसे आपको ये मिल जाता है आठ चार बारह तेरह, जी हाँ, तो ये तेरह बाय सोलह का लिविंग हॉल है जिसमें आपको सामने की ओर बहुत बड़े साइज़ का टीवी पैनल मिलता है और एक ये वाली शाफ्ट मिल जाती है। मैं इसको पीछे से दिखाना शुरू करता हूँ, यानी कि सबसे पहले हम इस तरफ का पोर्शन कवर करेंगे। ये वाला पैसेज जो आप देख रहे हैं ये हमारी किचन है। इस किचन का जो साइज़ है वो काफ़ी बढ़िया है, मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक आपको ये लगभग छः फीट चौड़ी मिलती है और गहराई की बात करते हैं तो आपको दस फीट गहरी मिलती है। दस बाय छः की हमारी किचन है। लाइट्स इसके अंदर मैं अभी नहीं देख पा रहा हूँ, इसी के चलते हमें बहुत ज़्यादा रोशनी नहीं दिख रही इसमें। बाकी ये हमारा पिछला बेडरूम है, पिछला मतलब बैक साइड का बेडरूम है। इसके अंदर आपको अटैच वॉशरूम, अटैच बालकनी दोनों चीज़ें मिलती हैं। एक बार आइए, ये तो पीछे वाले रूम के साथ में आपको अटैच, कितना बढ़िया है यार, आठ बाय चार, आठ बाय चार का आपको इसमें वॉशरूम मिलता है जो कि अटैच है हमारे इस वाले बेडरूम से। और इस बेडरूम का जो साइज़ है वो ऐसे आपको मिलेगा दस फीट और ऐसे आपको मिलेगा बारह फीट। तो दस बाय बारह का रूम नंबर वन विद इतनी बड़ी balcony plus wardrobe and attach balcony. इसमें फ्रंट वाले रूम में भी अटैच बालकनी है, बैक वाले रूम में भी अटैच बालकनी है, बालकनी ही बालकनी, काफ़ी सारा वेंटिलेशन। पीछे वाला मकान इतना ही बना है, मुझे नहीं लगता इससे ऊपर बनाने का कोई विचार है इनका। तो आपको वेंटिलेशन बहुत बढ़िया मिलेगी। प्लस इस वाले पोर्शन पे आपकी वॉशिंग मशीन फिक्स हो जाएगी और इस वाली बालकनी पे खड़े होने के बावजूद भी आपको सामने और आसपास काफ़ी सारी हरियाली और ग्रीन पोर्शन दिखेगा। इसके बाद हर अगली प्रॉपर्टी में हमें दोनों साइड पे बालकनी नहीं मिल पाती है, तो यहाँ पे जो बालकनी का प्लेसमेंट है वो हमें दोनों दोनों वॉशरूम्स, दोनों दोनों बेडरूम्स की ओर मिल जाता है। ये हमारा गेस्ट वॉशरूम है जिसका साइज पाँच बाय आठ का है, पाँच बाय आठ के साथ में ये वाला वॉशरूम मिलता है। ये हमारा रूम नंबर टू है, ये दस बाय दस के साइज़ में मिलता है, जिसमें वार्डरोब इधर प्लेस्ड है, वार्डरोब भी आपको मिलेगा बना हुआ। बाकी यहाँ से बाहर निकलते हैं तो ये हमारा रूम नंबर थ्री आ जाएगा। अब इस रूम नंबर थ्री के अंदर साइज़ कुछ ज़्यादा ही बड़ा है, कितना बड़ा है वो मैं बता देता हूँ। दस फीट ऐसे मिलेगा आपको, और ऐसे आप इसको देखेंगे तो ये हमें मिलता है कंप्लीट चौदह, दस बाय चौदह का रूम नंबर थ्री है। वार्डरोब का प्लेसमेंट उसमें उस तरफ किया गया है और टीवी पैनल काफ़ी बड़ा इधर प्लेस कर दिया गया है। आते हैं बाहर की ओर, बालकनी एक पीछे थी, एक यहाँ पे भी है। अगर आप अपनी वॉशिंग मशीन को इधर प्लेस करना चाहते हैं, इधर भी प्लेस कर सकते हैं। ये तीन फीट चौड़ी मिलती है हमें और ऐसे आपको मिलेगी लगभग लगभग दस, तीन बाय दस की बालकनी है। बाकी यहाँ पे हमें पूरा का पूरा बढ़िया साइज़ मिल जाती है गली की। ये गली भी काफ़ी लंबी और चौड़ी है। इसी गली को लेकर हम बाहर जाएंगे तो वहाँ पे हमें पार्क्स मिल जाते हैं। दोस्तों ये थी हमारी कंप्लीट प्रॉपर्टी जो मैंने आज आपको दिखाई है। इसके अंदर अगर आपको कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी डाउट रह जाए तो इसका कोड हमने यहाँ पे डाल दिया है, नंबर्स यहाँ पे, जिसको बुक करने के लिए आप इस पर कॉल कर सकते हैं। ये थी हमारी आज की प्रेजेंटेशन। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।